Hello friends, welcome to my channel Diesel Works. आज हमारे पास आई है एक स्कॉर्पियो। तो सबसे पहले मैं आपको फॉल्ट कोड दिखाता हूँ कि इसमें फॉल्ट कोड जो है वो क्या आ रहा है। ये आप देख सकते हो P zero six one B, P zero six two B, E C U monitor error for injector cut up demand. इससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आप डी टी सी हेल्प पे भी चेक कर सकते हो। यहाँ पे दिखा रहा है माल फंक्शन इन ई सी यू, यानी कि ई सी एम में प्रॉब्लम होने की वजह से ये कोड जो है वो जनरेट हुआ है। बट गाड़ी में ये दिक्कत है कि गाड़ी हमारी स्टार्ट भी हो रही है बट कुछ दूर चलते ही बंद पड़ जा रही है। एक आप देख सकते हो रेल प्रेशर से रिलेटेड भी कोड आ रहा है P one D eight seven. अब मैं आपको चेक कराता हूँ, इस फॉल्ट कोड को हम क्लियर करते हैं और गाड़ी को हम लोग दोबारा स्टार्ट करके चलाते हैं और देखते हैं क्या फॉल्ट कोड जनरेट होता है। अब आप देख सकते हो सारा फॉल्ट कोड क्लियर हो गया, नो ट्रबल कोड आ रहा है। अब आते हैं हम गाड़ी पे। ये हमने इसको स्टार्ट कर दिया है। अब मैं आपको इसको चला के दिखाता हूँ। ये हमने चलाया इसको, मैं आपको फॉल्ट कोड दिखाता हूँ। अभी आप देखो नो ट्रबल कोड आ रहा है और गाड़ी भी हमारी चल रही है। गाड़ी जैसे ही थर्टी फोर्टी की स्पीड पकड़ती है और गाड़ी जो है वो बंद पड़ जा रही है।
Do wear your seatbelts for a safe drive.
इसमें यही प्रॉब्लम हो रही है गाड़ी में कि गाड़ी जैसे ही फिफ्टी से अबव भी स्पीड जा रही है तो गाड़ी जो है वो बंद पड़ जा रही है। ये आप देखो गाड़ी जो है अभी जैसे आगे बढ़ी और ये अब बंद पड़ जाएगी।
बंद, लोड नहीं
इसका पिकअप खत्म हो गया और ये अब बंद पड़ जाएगी।
बंद, आप बंद हो गया।
यही प्रॉब्लम जो है वो इसमें हो रही है। तो चलिए देखते हैं कुछ ट्रबल कोड जो है वो इसमें आ रहा है या फिर नहीं आ रहा। ये हम जाएंगे रीड ट्रबल कोड में। ये आप देखो एक फॉल्ट कोड जनरेट हुआ है जो कि अभी करंट डी टी सी में दिखा रहा P zero one nine signal range check for rail pressure sensor above maximum limit का जो है वो कोड इसमें आ रहा है। दोबारा से हम लोग एक बार इसको चलाते हैं और देखते हैं बंद पड़ता है तो दोबारा और कुछ कोड जनरेट होता है या फिर यही रहता है। ये आप देखो गाड़ी अभी हमारी चल रही है बट जैसे ये स्पीड पकड़ेगी और गाड़ी हमारी बंद पड़ जाएगी। तो अभी तो हमारी गाड़ी जो है वो सही चल रही है। तो एक बार मैं फॉल्ट कोड भी चेक कर लेता हूँ। ये हम गए रीड ट्रबल कोड में। ये आप देख सकते हो ये फॉल्ट कोड करंट डी टी सी में आ रहा था बट अभी जो है वो हील्ड कंडीशन में हो गया है और गाड़ी अभी सही चल रही है। बट जैसे बंद पड़ेगी मैं दोबारा से आपको फॉल्ट कोड चेक कराता हूँ कि दोबारा फॉल्ट कोड जो है वो क्या आ रहा है। ये आप देखो फिर से पिकअप इसका डाउन हो गया और गाड़ी हमारी अब बंद पड़ जाएगी। ये गाड़ी जो है अब ये बंद पड़ जाएगी। इसमें प्रॉब्लम यही हो रही है, इसका पिकअप चालीस से एबव जैसे ही जा रहा है गाड़ी का पिकअप जो है वो डाउन हो जा रहा है और गाड़ी बंद पड़ जा रही है।
अभी स्टार्ट है, अभी बंद होगा देखिएगा, आप बंद होगा।
बंद स्टार्टर रहता है हल्का, माने पूरा ही नहीं, वोल्टेज नहीं, ठीक है।
जैसे कि अपने ड्राइवर की भी बातें सुनी कि गाड़ी जो है कुछ दूर चल रही है सही, बट फिर जो है ऑटोमेटिक अपने आप बंद पड़ जा रही है। अब मैं आपको चेक कराता हूँ कि इसमें फॉल्ट कोड जो है वो क्या आ रहा है। ये आप देख सकते हो गाड़ी अब जो है स्टार्ट भी नहीं हो रही, इसमें ये भी प्रॉब्लम हो रही है, स्टार्ट होके भी ये बंद हो जाती है। कई बार ये सही चलती है, कभी जो है ये इसमें डिस्टर्ब हो रहा है। और इसमें फॉल्ट कोड जो है वो मैं चेक करता हूँ कि दूसरा और क्या फॉल्ट कोड आ रहा है। एक फॉल्ट कोड तो इसमें हमें मिला P zero one nine three, इसके अलावे भी मैं आपको चेक कराता हूँ। ये आप देखो अभी गाड़ी जो है वो स्टार्ट नहीं हो रही, स्टार्ट हो भी रही है तो वो बंद हो जा रही है। ये आप देखो ये जैसे स्टार्ट हुई, स्टार्ट होने के बाद ये बंद पड़ जा रही है। पहले तो काफ़ी सारे फॉल्ट कोड आ रहे थे, अब मैं आपको चेक कराता हूँ कि इसमें फॉल्ट कोड अभी इस टाइम क्या आ रहा है, तभी हमें पता चलेगा कि इस गाड़ी में एग्जैक्ट प्रॉब्लम क्या है। ये आप देखो गाड़ी अभी सही चल रही है तो इसका रेल प्रेशर भी सही बन रहा है, बट गाड़ी में बार बार एक ही फॉल्ट कोड जनरेट हो रहा है P zero one nine three rail pressure sensor above maximum limit. तो इस कंडीशन में आपको रेल प्रेशर सेंसर और उसकी वायरिंग चेक कर, तो हमें प्रॉब्लम जो है वो इसके रेल प्रेशर सेंसर के कपलर में मिली। ये आप देख सकते हो इसका पिन नंबर दो जो है, इसका पिन जो है वो काफ़ी अंदर चला गया है, जिस वजह से ये कभी टच हो रहा है तो सही काम कर रहा है और कभी नहीं हो रहा तो सही से काम नहीं कर रहा। तो कपलर हमने चेंज कर दिया है। अब मैं आपको गाड़ी को चला के भी दिखा देता हूँ और फॉल्ट कोड भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि अब जो है क्या फॉल्ट कोड इसमें आ रहा है या फिर नहीं आ रहा। अभी आप देख सकते हो कि कपलर चेंज करने के बाद गाड़ी हमारी प्रॉपर स्टार्ट भी हो रही है और प्रॉपर ओके भी हो गई है। तो उस फॉल्ट कोड के कारण ही, यानी कि रेल प्रेशर सेंसर का जो कपलर में प्रॉब्लम था उसी के कारण रेल प्रेशर हमारा सही नहीं बन रहा था, जिसके कारण गाड़ी में ये दिक्कत हो रही थी कि गाड़ी हमारी चलते चलते बंद पड़ जा रही थी। तो ये फॉल्ट कोड जब भी आपकी गाड़ी में आए तो सबसे पहले आपको वायरिंग चेक करनी है, उसके बाद आपको रेल प्रेशर सेंसर जो है उसे चेक करना है। तो अभी मैं आपको चेक कराता हूँ कि इसमें फॉल्ट कोड जो है अब इसमें क्या आ रहा है। ये हम जाएंगे महिंद्रा में, ये आप जैसे कि देख पा रहे हो तो गाड़ी जो है वो हमारी स्कॉर्पियो है, तो हम जाएंगे स्कॉर्पियो में। ये हमारी एस एल ई गाड़ी है तो हम जाएंगे इसमें। अब मैं आपको चेक कराता हूँ कि इसमें फॉल्ट कोड क्या आ रहा है। ये आप देख सकते हो इसमें एस आर सी से रिलेटेड फॉल्ट कोड आ रहा है। तो हमने तो उसका कपलर खोला था जिस कारण ये फॉल्ट कोड जनरेट हुआ, तो इसको अब हम लोग क्लियर कर देते हैं।
इसको क्लियर करने के बाद मैं आपको चेक कराता हूँ कि गाड़ी जो है वो अब हमारी प्रॉपर ओके हो गई है, यानी कि अब गाड़ी में कोई प्रॉब्लम इसमें नहीं है। ये आप देख सकते हो गाड़ी जो है अब हमारी प्रॉपर चल रही है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए।